तो हेलो दोस्तों, क्या हाल चाल है? I hope आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो अगर आप पॉलिटेक्निक एग्जाम की तैयारी करते हैं तो ये क्वेश्चन आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत मायने रखता है, क्योंकि ऐसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में जो है वो बहुत बार पूछे जाते हैं। जैसे आपसे कह देगा कि C2H6 में कार्बन की प्रतिशत मात्रा बताइए, या फिर आपसे कह देगा कि मेथेनॉल में कार्बन की मात्रा बताइए, या फिर कह देगा आपको यूरिया में कार्बन नाइट्रोजन की मात्रा बताइए। तो ऐसे ऐसे जो है वो आपसे क्वेश्चन जो है वो बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। ठीक है, तो चलिए फिर क्वेश्चंस जो है हम लोग स्टार्ट करते हैं। ठीक, तो आइए सबसे पहले किसी चीज़ की अगर प्रतिशत मात्रा निकालनी है, जैसे कि हमें यहाँ पर कार्बन की प्रतिशत मात्रा निकालनी है, तो हमें फार्मूला लगाना पड़ता है कार्बन, ये फार्मूला आप लोग याद रखेंगे, कार्बन की प्रतिशत मात्रा, कार्बन की प्रतिशत मात्रा बराबर क्या होता है C2H6। हमको कार्बन का निकालना है तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर C2H6 में कार्बन की मात्रा, मतलब कि इस पूरे C2H6 में कार्बन की मात्रा कितनी है, और उसके बटे में हम लोग लिखते हैं, दिख रहा है, हाँ, उसके बटे में हम लोग लिखते हैं C2H6 का अणुभार। ठीक है, C2H6 का अणुभार बटे में C2H6 का अणुभार और गुणे में यहाँ पर 100 कर देते हैं। ये हमारा है परसेंटेज निकालना है, तो हम लोग वहाँ पर गुणे में 100 कर देते हैं। तो फॉर्मूला हमारा ये यही है कि अगर हमें किसी भी चीज़ का फॉर्मूला, मतलब किसी भी चीज़ की परसेंटेज मात्रा निकालनी है, प्रतिशत मात्रा निकालनी है, तो हमको C2H6 जो भी हमारा तत्व दिया है तो वहाँ पर उसमें उसकी कितनी मात्रा है, जैसे कि C2H6 में कार्बन की मात्रा कितनी है बटे में C2H6 में C2H6 का अणुभार कितना है, फिर उसके बाद से हम लोग को 100 से गुणा कर देना है, हम लोग का जो है वो कार्बन का प्रतिशत मात्रा जो है वो निकल जाएगा। ठीक है, तो सबसे पहले हम लोग C2H6 का अणुभार निकालते हैं। तो C2H6 का अणुभार कैसे निकलेगा? C2H6 का अणुभार निकलेगा, कार्बन 2 है तो कार्बन 2 गुणे कार्बन 2 है तो हमने 2 लिखा, और एक कार्बन का परमाणु भार कितना होता है तो 12 होता है, तो हम यहाँ पर ऐसे 12 लिख दें। ठीक है, फिर प्लस लिखते हैं, एक हाइड्रोजन का 6 हाइड्रोजन तो 6 लिखेंगे, और प्लस में एक हाइड्रोजन का अणुभार कितना होता है तो 1 होता है, तो हम लोग ने यहाँ पर 1 लिख दिया। अब ये कितना हो जाएगा, 12 दूनी 24 और प्लस में 6, यानी कि कितना हो गया अणुभार 30, यानी कि C2H6 का अणुभार कितना हो गया 30 हो गया। ठीक है, अब हमको निकालनी है कार्बन की मात्रा, इस C2H6 में कार्बन की मात्रा कितनी है। तो देखिए C2H6 में कार्बन की मात्रा कितनी है, तो यहाँ पर C की मात्रा देखिए कितनी है, तो कार्बन इसमें कितने हैं, 2 है, तो हम लोग यहाँ पर लिखेंगे 2 गुणे एक कार्बन का परमाणु भार कितना होता है तो 12 होता है, यानी कि कितना हो गया कार्बन की मात्रा कितनी हो गई 24 हो गई। ठीक है, तो C2H6 में कार्बन की मात्रा 24 हो गई और C2H6 का अणुभार कितना हो गया तो 30 हो गया। ठीक है, अब हम लोग इसको सीधे सीधे फॉर्मूले में लिख देते हैं, कार्बन की प्रतिशत यानी कि कार्बन की प्रतिशत मात्रा बराबर क्या होगा, C2H6 में कार्बन की मात्रा कितनी है 24 है, बटे में आपको C2H6 यानी कि C2H6 का अणुभार, तो अणुभार जस्ट हमने यहाँ पर 30 निकाला है और गुणा किससे करना है हमको 100 से गुणा करना है, ठीक है। तो अब काटिए इसको, 3 8 24, 3 दहिया में 30, ये कट गया, यानी कि हमारा क्या बच गया, और यहाँ पर 1 0 से ये 1 0 कैंसिल हो गया, ठीक है। तो बच गया यहाँ पर हमारा बच गया 8 बच गया, और गुणे में करके हमारा ये बच गया 10 बच गया, यानी कि हमारा क्या हो गया 80% जो है वो कार्बन की मात्रा निकल गई। सीधे इजी, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं। अगर आपसे बोलेगा C2H6 बोल देगा, या फिर अगर आपसे ऐसे ही कह दिए कि अमोनिया की प्रतिशत मात्रा निकालिए, तो ये मैं आपको दे रहा हूँ होमवर्क में कि अमोनिया की प्रतिशत मात्रा निकालनी है आपको, अमोनिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा, ठीक है, अमोनिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होगी ये मुझे आप लोग कमेंट में बताएंगे। मैं एक बार फिर से समझा दे रहा हूँ, C2H6 में कार्बन की प्रतिशत मात्रा बराबर क्या होगी, कार्बन की प्रतिशत मात्रा निकालनी है अगर हमें, तो हम लोग क्या करेंगे, C2H6 में कार्बन की मात्रा, C2H6 में कार्बन की मात्रा जो है कितनी है वो यहाँ पर लिखेंगे, फिर इसका अणुभार यहाँ पर लिखेंगे, फिर गुणे में हमको 100 करना होगा। बस अणुभार निकालने के लिए हम लोग ये कर सकते हैं, 2 है तो 2 लिख दिए, 2 कार्बन है तो 2 लिख दिए, एक कार्बन का होता है 12, प्लस 6 हाइड्रोजन तो 6 लिख दिए, और प्लस में 6 गुणे में 1, ठीक है, यहाँ पे गुणे में 1 कर देंगे, तो 12 दूनी 24, 6 कम 6, 24 और 6 कितना होता है 30, यानी कार्बन सॉरी C2H6 का जो अणुभार है वो कितना आ गया 30 आ गया। और कार्बन का जो मात्रा है वो कितना हो गया, 2 कार्बन है और एक का होता है 12, अणुभार परमाणु भार होता है तो 24 हो गया इसका। फॉर्मूले में रख देते हैं 24 बटे में 30 गुणे में 100, 2 3 8 24, 3 दहिया में 30, 1 0 से 1 0 कैंसिल, बच गया 8 और यहाँ पर गुणे में 10, यानी कि ये क्या हो गया हमारा 80% जो है वो कार्बन की मात्रा है C2H6 में, ठीक है। तो आपको I hope आपको समझ में आ चुका होगा। तो यहाँ पर अगर आप पॉलिटेक्निक एग्जाम की तैयारी जो है वो और अच्छे से करना चाहते हैं तो आप हम लोगों के साथ जुड़ सकते हैं। पहली बात ये कि अगर आपको तैयारी करना होता है तो आपको सिलेबस पता होना चाहिए कि क्या क्या सिलेबस हमें पढ़ना है, क्या क्या चीज़ इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो अगर आपके जो सिलेबस है पॉलिटेक्निक एग्जाम का वो आपका मैथ में जो है वो 50 है, 50 चैप्टर्स पढ़ने हैं, केमिस्ट्री में आपको 24 चैप्टर पढ़ने हैं और फिजिक्स में आपको 24 चैप्टर पढ़ने हैं, ठीक है। और अगर आप लोग चाहते हैं कि ये सभी चैप्टर आपको दे दिए जाएँ अच्छे से और साथ में आपको क्वेश्चंस भी करने को मिले जाए तो कितने अच्छे रहेंगे। तो अगर आप पेड क्लास जो है वो ज्वाइन करना चाहते हैं तो इस नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं 75 25 81 80 38, ठीक है। तो इस नंबर पर जो है वो आप कॉल कर सकते हैं, इस नंबर पर आप कॉल करेंगे और अगर पेड क्लास जो है वो ज्वाइन करते हैं तो आपको ये सभी चैप्टर फुल एक्सप्लेनिंग के साथ मिलेंगे और साथ में 5000 क्वेश्चंस के PDF दिए जाएंगे जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण होंगे। और अगर आप लोग चाहते हैं कि पेड क्लास की वीडियो फ्री में देखना चाहते हैं या फिर उसको आप कह सकते हैं कि डेमो के रूप में देखना चाहते हैं तो आप M solution application download करिए। M solution application अगर आप डाउनलोड करते हैं तो वहाँ पर आपको जो है फ्री में कई सारी वीडियो जो है वो 50 से 100 वीडियो जो है वो आपको फ्री में मिल जाएंगी देखने के लिए डेमो के रूप में, ठीक है। और अगर आप लोग चाहते हैं कि प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस पेपर, प्रैक्टिस सेट और कई सारी बुक अगर फ्री में डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप pdfmandi.com जो है वो सर्च कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए pdfmandi.com, ठीक है। तो pdfmandi.com search करेंगे तो आपको जो है वो हर एक चीज़ जो है वो वहाँ पर प्रोवाइड हो जाएगी। तो I hope आपको वीडियो जो है वो अच्छी लगी होगी। तो वीडियो अगर अच्छी लगी होगी तो ज़रूर लाइक करेंगे आप लोग, और कमेंट में जो मैंने पूछा है वो ज़रूर बताएंगे कि NH3 में मतलब कि अमोनिया में NH3 मतलब क्या होता है, अमोनिया होता है, ठीक है। ये हम लिख देते हैं। ऐसे क्वेश्चन आपसे पूछेगा कि अमोनिया में बताइए, अमोनिया में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा क्या है। तो सबसे पहले आपको अमोनिया का सूत्र पता होना चाहिए। तो अमोनिया का सूत्र होता है NH3। NH3 में नाइट्रोजन की प्रतिशत मात्रा कितनी होती है, तो बस यही फाइंड करना है। फॉर्मूला हमें यहाँ पर है, कमेंट में जरूर बताएंगे। तो मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, tata, thank you.